हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे रेसिस्टेंस किन फैक्टर पर डिपेंड करता है। तो हम लोग लास्ट लेक्चर में पढ़े थे what is resistance, what is ohm, और ये वीडियो लास्ट तक आप देखिएगा। जो लेक्चर फोर में आपको एक क्वेश्चन दिया गया था जिसका सॉल्यूशन उसमें नहीं बताया गया, लास्ट में हम उसका सॉल्यूशन का ट्रिक बता देंगे कैसे उसको सॉल्व किया जाता है। तो देखेंगे हम लोग on what factor, on what factor resistance depends on, resistance depends on मतलब किस फैक्टर पर हमारा रेसिस्टेंस डिपेंड करता है। तो सबसे पहला number, resistance is directly proportional to length. Length किस चीज का? तो length of conductor, length of conductor directly proportional. Directly proportional कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर हमारा कंडक्टर का लेंथ या रेसिस्टेंस का लेंथ अगर बढ़ता है तो रेसिस्टेंस क्या होगा, इंक्रीज करेगा। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे घर समझिए, घरों में जो हीटर होता है उसमें आप देखे होंगे वायर उसमें मोटे मोटे ज्यादा लंबे होते हैं, ऐसे ऐसे लगाया जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उसका रेसिस्टेंस का लेंथ क्या ज्यादा है, इसका मतलब रेसिस्टेंस उसमें क्या हो रहा है, ज्यादा हो रहा है। बल्ब टंगस्टन में वायर जो होते हैं टंगस्टन छोटा होता है, इसका मतलब क्या, उसका लेंथ कम है, यानी वहां पर रेसिस्टेंस कम हो रहा है। Second number, resistance is directly proportional, inversely proportional to cross section area. ये मतलब क्या हुआ, cross sectional area, cross sectional area. Cross sectional area कहने का मतलब क्या है कि जैसा कि ये आप देख रहे हैं ये मार्कर है, इसका इस वाले पार्ट को हम लोग क्रॉस सेक्शन एरिया कहते हैं, ठीक, इस वाले पार्ट को क्रॉस सेक्शन एरिया कहते हैं। अब इस बात को समझिए कि अगर ये पतला रहेगा, अगर ये पतला है तो इसमें करंट कम पास करेगा और रेसिस्टेंस ज्यादा हो जाएगा। अगर ये मोटा हो जाएगा, क्रॉस सेक्शन एरिया इसका ज्यादा हो जाएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा होगा, यानी कि इसमें करंट अच्छा पास करेगा, और करंट अच्छा पास करने का मतलब क्या हुआ कि रेसिस्टेंस वहां पर कम होगा। एक बात आपको फिर से याद दिलाते चलें, क्योंकि करंट जो है और रेसिस्टेंस इन दोनों में उल्टा संबंध है। उल्टा संबंध कहने का मतलब क्या हुआ कि रेसिस्टेंस हमेशा करंट को क्या करता है, अपोज करता है, और करंट क्या चाहता है कि हम पास करें। तो यानी यहां पर समझिए, यहाँ क्रॉस सेक्शन एरिया अगर ज्यादा होता है तो रेसिस्टेंस हमारा क्या होगा, कम होगा। तीसरा, depends on temperature. Depends on temperature ये अभी हम लोग को नहीं जानना है क्लास टेंथ में, ये ट्वेल्थ में है। डिपेंड्स ऑन टेम्परेचर ये जान लीजिए कि टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। और fourth number, nature of conductor.
Nature of conductor. Last lecture में हम इसके बारे में थोड़ा सा बताए थे कंडक्टर और इंसुलेटर के बारे में। नेचर ऑफ कंडक्टर मतलब क्या, सबसे अच्छा जो कंडक्टर होता है करंट का वो होता है सिल्वर। सिल्वर सबसे अच्छा कंडक्टर होता है, लेकिन हम लोग इस्तेमाल करते हैं कॉपर का। तो सिल्वर ज्यादा महँगा होने की वजह से हम लोग कॉपर का इस्तेमाल करते हैं। अब उससे भी खराब एल्युमिनियम, उससे भी खराब आयरन, यानी कि जितना खराब हम कंडक्टर का इस्तेमाल करेंगे रेसिस्टेंस हमारा उतना ज्यादा होगा, जितना बढ़िया कंडक्टर का इस्तेमाल करेंगे रेसिस्टेंस हमारा कम होगा। अब आइए हम इन दोनों से, इन दोनों से एक बात लिख सकते हैं, R is directly proportional length और ये ए नीचे। जब प्रोपोर्शनल का साइन हटेगा तो एक यहाँ पर हमारा कांस्टेंट आएगा, R is equal to rho L by A. ये रो क्या है, एक नया चीज, इस सिंबल को हम लोग क्या कहते हैं, रो, आर एच ओ। ये रो क्या है, यहाँ पर where rho is equal to, where rho is equal to resistivity, resistivity. इस Resistivity के बारे में हम लोग पढ़ेंगे अलग से कि ये Resistivity क्या है। ये Resistivity आपको थोड़ा सा बात बता दें कि Resistivity क्या है, ये कंडक्टर के नेचर पर डिपेंड करता है। कॉपर का Resistivity अलग होगा, आयरन का Resistivity अलग होगा, एल्युमिनियम का अलग होगा। तो इतना आपको समझ में आया, नहीं समझ में आया या समझ में आया तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए। चलिए इसे लिखिए, इस वाले में आप लोग देखिए डिफाइन Resistivity. हम Resistivity के बारे में बता दे रहे हैं कि Resistivity क्या है, छोटा सा टॉपिक है। Resistivity of a material is the resistance. क्या कह रहा है कि Resistivity किसी मटेरियल का रेसिस्टेंस ही होता है of the wire, of a wire made of that material of unit length and unit cross section area. एक मान लीजिए ये रेसिस्टेंस है, इसका लेंथ एल है और इसका क्रॉस सेक्शन एरिया ए है। इस लेंथ एल में, मतलब यूनिट कहने का मतलब वन मीटर में, और वन मीटर स्क्वायर में अगर किसी वायर का वन मीटर लेंथ और one metre square cross section area लेते हैं तो उसका जितना रेसिस्टेंस आता है उसी को क्या कहते हैं, Resistivity. यानी कि R is equal to rho L by A. ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। यानी रो इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, R A by L. Rho is equal to R A by L. इसका एसआई यूनिट निकालते हैं, SI unit of resistivity rho का। तो आर का क्या एसआई यूनिट, रेसिस्टेंस है, तो इसका ओम हो जाएगा, ओम का सिंबल ये।
एरिया है तो क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर, और लेंथ है तो क्या हो जाएगा मीटर, मीटर मीटर कैंसिल, और Resistivity क्या हो जाएगा ओम इंटू मीटर। हम आपको Resistivity का चार्ट कुछ आपको स्क्रीन पर लगा दे रहे हैं, आप उससे समझ जाइएगा कि Resistivity क्या होता है। और देख के घबराने का जरूरत नहीं है, चार्ट आपको याद भी नहीं करना है। जब भी क्वेश्चन रेसिस्टेंस और Resistivity से दिया रहता है, वहां गिवन आपको रहता है Resistivity का वैल्यू। क्वेश्चन में हमेशा Resistivity का वैल्यू दिया रहेगा, आप वहीं से इस्तेमाल करिएगा। चलिए एक Numerical लिखा जाए इस पर। इस क्वेश्चन को देखिए, find the resistance of a nichrome wire. Nichrome wire का रेसिस्टेंस बताना है, जिसका लेंथ हमारा दो मीटर है और क्रॉस सेक्शन एरिया है टू एम एम स्क्वायर, और Resistivity ऑफ नाइक्रोम हमें गिवन है one hundred into ten to the power minus six ohm into metre given है। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे इसका गिवन क्या क्या हमें दिया हुआ है। लेंथ दिया हुआ है L is equal to two metre, cross section area A is equal to two M M square. अब ध्यान दीजिएगा एम एम स्क्वायर को हम लोग कन्वर्ट करेंगे, यानी कि two into ten to the power minus six metre square हो जाएगा। माइनस सिक्स यहां पर क्यों लगाया गया? मीटर, ये एम एम को जब एक एम एम को मीटर में कन्वर्ट करते हैं तो ten to the power minus three होता है। यहां पर मीटर स्क्वायर है तो ten to the power minus three का स्क्वायर हो गया, तो ये मीटर स्क्वायर में कन्वर्ट हो गया। Resistivity का वैल्यू दिया हुआ है नाइक्रोम, नाइक्रोम का वैल्यू कितना 100 hundred into ten to the power minus six ohm into metre. हमें निकालना क्या है रेसिस्टेंस, तो R is equal to what, तो R is equal to rho L by A. Rho, rho का वैल्यू कितना 100 hundred into ten to the power minus six, length का वैल्यू कितना टू और एरिया कितना two into ten to the power minus six. ये minus six minus six cancel, two two cancel, यानी कितना आंसर हो गया 100 ओम। बजाओ ताली इसी बात पर, 100 ओम। ठीक है, कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर मिलिए। The length of wire, देखिए इधर, the length of wire doubled by pulling it, find the new resistance. कहा जा रहा है कि एक वायर है जिसके लेंथ को हम लोग क्या कर दिए, खींच दिए, कितना डबल कर दिए इसको। तो लेंथ को अगर खींच देंगे तो ये बात बताइए इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा या सेम रहेगा?
इसको खींच देंगे क्रॉस सेक्शन एरिया कम हो जाएगा, ज्यादा रहेगा या सेम हो जाएगा, तो इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कम हो जाएगा। जैसे हम इसको खींचेंगे तो इसका क्रॉस सेक्शन एरिया क्या डिक्रीज कर जाएगा। यानी कि हम लिख देते हैं ओल्ड लेंथ, सपोज ये मान लेते हैं लेट, ठीक है, कि ओल्ड लेंथ हमारा कितना था, सॉरी ये ओल्ड के बारे में बताया जा रहा है, ओल्ड में हमारा लेंथ कितना एल, ठीक, cross section area, cross sectional area कितना ए, और रेसिस्टेंस हमारा कितना आर, रेसिस्टेंस हमारा कितना छोटू आर। अब नया जब हम इसको इंक्रीज कर दिए, ठीक है, जब हम लेंथ को इंक्रीज कर दिए तो कितना इंक्रीज किए, डबल कर दिए, यानी नया length L dash equal to two L. बताओ पुराने वाले का डबल हो गया, नहीं समझ में आया। Cross section area A dash equal to कितना, अब डिक्रीज करेगा तो कितना टाइम्स डिक्रीज कर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, अगर ये डबल बढ़ता है तो ये उतना ही टाइम से डिक्रीज कर जाएगा, यानी ए बाई टू। हमें निकालना ही आर डैश, आर डैश कहने का मतलब क्या कि आर न्यू निकालना है। तो आर डैश न्यू फॉर्मूला हम लोग जानते हैं क्या, रेसिस्टेंस का R is equal to rho L by A, यानी कि R new is equal to rho L dash by A dash. अब दिक्कत का बात हो गया कि हमें रो दिया ही नहीं है, तो आइए पुराने वाले का अगर रेसिस्टेंस का निकालते हैं तो रो एल बाई ए। अच्छा, पुराना अगर कॉपर वायर है, समझिएगा बात को, अगर ये कॉपर वायर है बाबू, और कॉपर वायर को अगर हम डबल कर देते हैं तो ये कॉपर वायर ही रहेगा या गोल्ड हो जाएगा? कॉपर वायर ही रहेगा, गोल्ड नहीं होगा। अगर खींचने से गोल्ड होता तो घर पे हम डेली खींचा खींची कर किए रहते, कितना गोल्ड बना लेते हैं, तो ऐसा नहीं है। यानी कि ये पुराने वाले का रेसिस्ट-, Resistivity और नए वाले का Resistivity क्या होगा, सेम होगा। तो आर न्यू निकालते हैं तो रो एल डैश के जगह कितना टू एल और ए डैश के जगह ए बाई टू, यानी कि four rho L by A. इसको पुराना वाला आर कह दे, ये पुराना वाला आर हो जाएगा। देखो यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर ये पुराना वाला आर इक्वल टू रो, यानी नया वाला कितना हो गया आर न्यू इक्वल टू कितना हो गया बाबू, R new equal to four R, ठीक है, R new equal to four R. इस पर हम एक छोटा सा आपको ट्रिक बताते हैं। इस पर ट्रिक में क्या करना है, इस पर ट्रिक अब हम लोग क्या देखेंगे कि अगर हमारे पास टेन टाइम्स बढ़ा दिया तो कैसे हम लोग बनाएंगे।
तो एक फॉर्मूला लिख देते हैं इसका trick, R new is equal to N square R. ये कब काम करेगा? जब लेंथ में इंक्रीजमेंट रहेगा तब। ये सिर्फ लेंथ के लिए। अगर हमसे कहे कि लेंथ टेन टाइम्स इंक्रीज कर गया, ध्यान दीजिएगा कि लेंथ अगर टेन टाइम्स इंक्रीज कर गया तो हम एन के जगह पर क्या रखेंगे? टेन, टेन का स्क्वायर इंटू आर कितना हो जाएगा? टेन का स्क्वायर इंटू आर 100 आर। अगर हमें कहा गया कि लेंथ जो है एन का वैल्यू 100 टाइम्स इंक्रीज कर गया, लेंथ कितना 100 टाइम्स, यानी कि आर न्यू का वैल्यू कितना 100 स्क्वायर इंटू आर कितना हो जाएगा? 10,000 इंटू आर। नहीं समझ में आया? चलिए बताइए जल्दी फटाफट। लेंथ हमारा थ्री टाइम्स इंक्रीज कर गया है, यानी कि नया रेसिस्टेंस कितना हो जाएगा? नाइन आर. बोलो समझ में आया नहीं आया? समझ में आ जाना चाहिए, आ गया होगा। चलिए इसे लिख लीजिए। ये क्वेश्चन आप लोग को दिख रहा होगा, इसे बनाना है इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस। ये लास्ट लेक्चर का एक Numericals है, इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस। ये पिछले वाले लेक्चर में हम पढ़ाए हुए हैं रेसिस्टेंस के बारे में, combination of resistance. Equivalent resistance बताना है ए और बी का। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसमें करंट पास करेंगे और जिस जिसको सेम करंट मिलेगा वो सारा सीरीज में, जिसको अलग अलग करंट मिलेगा वो पैरेलल में। यहाँ I current गया, यहां पर जाकर डिवाइड हो गया I one और आई टू में। तो इसको अगर I one मिला वन ओम को, तो फोर ओम को कितना मिलेगा? I one ही मिलेगा। यानी ये दोनों, ये दोनों ध्यान दीजिए, ये दोनों किस में? सीरीज में, और नीचे वाला ये दोनों किस में? सीरीज में। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग उनको बनाते हैं। ये सेवन ओम, ये कितना? फोर वन फाइव, ये ऊपर कितना? फाइव ओम, और नीचे कितना? फाइव ओम। अगर इसका बात करें तो ये भी सिमिलरली वैसे ही हो जाएगा, फाइव ओम ऊपर में और ये नीचे कितना? फाइव ओम। ठीक है, आइए अब ये फाइव और फाइव किसमें? पैरेलल में, और ये फाइव और फाइव किसमें? पैरेलल में। यानी कि हम यहां कह सकते हैं सेवन ओम, ये फाइव और फाइव को जब पैरेलल में बनाएंगे तो कितना हो जाएगा? ये फाइव और फाइव कितना? One by one by R is equal to one by five plus one by five, five LCM ले लेंगे, ऊपर टू हो जाएगा वन बाई आर, यानी आर is equal to कितना? फाइव बाई टू। तो यहाँ कितना हो जाएगा? फाइव बाई टू, और यहाँ वाला कितना हो जाएगा? फाइव बाई टू। ये हो गया पॉइंट ए और ये पॉइंट बी। अब ये तीनों किसमें? सीरीज में कि पैरेलल में? तो ये तीनों किसमें? सीरीज में। तो सीरीज के लिए आर ए बी इक्विवेलेंट निकाल देते हैं पूरे का, seven plus five by two और प्लस फाइव बाई टू कितना हो जाएगा? जल्दी बताइए।
ट्वेल्व ओम। बजाओ ताली, आ गया आंसर। चलिए चलिए ये हम लोग को देखना है। ये क्वेश्चन लास्ट लेक्चर में, लेक्चर नंबर फोर में दिए थे, जिसको हम बता बोले थे कि बताएंगे नहीं, इस वाले लेक्चर में हम बता रहे हैं। क्या है ये, आई और वी में करंट, आई और वी का ग्राफ दिया हुआ है। ए कहने का मतलब रेसिस्टेंस ए का है और रेसिस्टेंस बी का और रेसिस्टेंस सी का, यानी तीन रेसिस्टेंस है ए बी और सी। बताना है इन तीनों में रिलेशन कैसा है, कौन बड़ा है कौन छोटा है, फिर कौन उससे छोटा है, या तीनों बराबर है, कैसा होगा ये हम देखते हैं। सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, यहां पर हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, जहां पर यहां पर करंट, इस वाले पॉइंट पर करंट सबके लिए सेम हो गया, यानी कि वोल्टेज अलग अलग वी ए यहां पर चेंज हो गया, ये हो गया हमारा वीबी और ये हो गया हमारा वीसी। अब बताइए, हम लोग जानते हैं V is equal to I R, यानी R is equal to कितना V by I, R is equal to कितना V by I। I क्या हो गया, सबके लिए सेम हो गया, सबके लिए सेम हो गया, यानी कि ये कैसा रिलेशन हो गया, आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल V का, अगर ये सेम हो जाता है तब, यानी कि वोल्टेज जिसका ज्यादा उसका रेसिस्टेंस ज्यादा, यानी कि R A greater than R B greater than R C, यही ऑप्शन होगा। बोलो हाँ कि ना, बजाओ ताली, आ गया आंसर। कोई परेशानी हुआ? ये क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, इसमें क्या है कि एक ये टू ओम है, ये टू ओम का है, ये भी टू ओम का है, ये टू ओम का है और ये टू ओम का है। ये आपका होमवर्क रहा, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करिए, सॉल्यूशन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा। इसमें थोड़ा सा हम आपको हिंट दे देते हैं, ये ए और बी को क्या करना है, जो ए और बी का वायर है इसे आपको खींचकर बाहर निकाल लेना है। जब बाहर निकालिएगा तो देखिएगा एक अलग टाइप का डायग्राम आपको दिखेगा। जब ये अलग टाइप का आपको डायग्राम दिखेगा तो आप उसको इजीली तरीके से सॉल्व कर सकते हैं।